हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी। यहाँ पर मैं क्लास नाइन के बायोलॉजी को डिस्कस करूंगी, chapter 14 the respiratory system. Already मैंने the respiratory system पर एक वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने पार्ट्स ऑफ रेस्पिरेशन से पहले के जितने भी टॉपिक हैं उनको डिस्कस कर दिया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाकर देख लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट्स ऑफ रेस्पिरेशन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए the part of respiration में दे रखा है in humans as in most other animals. Humans और कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जिनमें रेस्पिरेशन जो होती है चार मेजर पार्ट्स में होती है। पहला दे रखा है ब्रीदिंग, दूसरा दे रखा है गैसियस ट्रांसपोर्ट, थर्ड दे रखा है टिश्यू ट्रांस टिश्यू रेस्पिरेशन और फोर्थ दे रखा है सेलुलर रेस्पिरेशन। तो हम यहाँ पहले डिस्कस करेंगे ब्रीदिंग के बारे में। तो ब्रीदिंग एक प्रकार का फिजिकल प्रोसेस है जिसमें क्या होता है कि एटमॉस्फेरिक एयर को लिया जाता है और उसमें से जो ऑक्सीजन है उसको ऑब्जर्व कर लिया जाता है ऑर्गन के द्वारा। वो ऑर्गन कौन ही कौन है? लंग्स, ठीक है। लंग्स के द्वारा उस ऑक्सीजन को ऑब्जर्व कर लिया जाता है। गैसियस ट्रांसपोर्ट में क्या होता है कि जो ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होती है लंग्स में उसको ब्लड में ले ली जाती है। कौन लेता है ब्लड? ब्लड के जो आरबीसी है वो आरबीसी में जो प्रेजेंट हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन को लेती है और हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को ऑब्जर्व करने के बाद किस में कन्वर्ट हो जाती है? तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन में कन्वर्ट हो जाती है और ये पूरे इंटायर बॉडी में लेकर जाती है ऑक्सीजन को, ठीक है। फिर क्या होता है, वहाँ पर जो प्रेजेंट टिश्यूज है उनमें क्या होता है, ऑक्सीजन इंटर करती है एंड then वहाँ पर केमिकल रिएक्शन होता है जिसमें ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है और ब्रेकडाउन से कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। अब अगेन ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो टिश्यू से ट्रांसपोर्ट होता है लंग्स में बाय the blood, blood के थ्रू ही होता है। तो ये जो ब्लड के थ्रू होता है बाय the when, when के साथ, वेन में होता है, ठीक है। ब्लड का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो ब्लड्स होते हैं जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है जिस ब्लड में, वो वेन के थ्रू लंग्स तक आती है। तो ये जो वेन के थ्रू जो ब्लड्स लंग्स तक आ रही है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मेजोरिटी काफ़ी ज़्यादा है, वो तीन तरीके से उसका ट्रांसपोर्टेशन होता है लंग्स में। तो पहला जो दे रखा है वो है बाइकार्बोनेट, सेकेंड है आपका कार्बोमिनो हीमोग्लोबिन्स और थर्ड होता है कार्बोनिक एसिड। एक्चुअली थर्ड वाला जो पार्ट है वो आपके बुक में नहीं दे रखा है, फिर भी मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए मैं उसे बता रही हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे बाइकार्बोनेट। एक्चुअली कार्बन डाइऑक्साइड का ज़्यादा मात्रा जो ज़्यादा अमाउंट जो कार्बन डाइऑक्साइड का है वो बाइकार्बोनेट के फॉर्म में ही वो क्या होती है, पास होती है लंग्स तक, ठीक है। तो बाइकार्बोनेट में 70% ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है, ट्रांसपोर्ट हो जाती है by blood as a bicarbonate, ठीक है। और अगर हम बात करें कार्बो कार्बोमिनो हीमोग्लोबिन्स में होता क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो कंबाइंड हो जाती है हीमोग्लोबिन्स के साथ और क्या बनाती है, कार्बोमिनो हीमोग्लोबिन्स बनाती है। और इसमें 20 टू 25% जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो ट्रांसपोर्ट हो जाता है इसी मैनर में, ठीक है। और अगर हम बात करें कार्बोनिक एसिड की, तो कार्बोनिक एसिड में के फॉर्म में कुछ अमाउंट्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है ट्रांसपोर्ट होती है by the blood as a carbonic acid, ठीक है।
ओके, और ये इसके वजह से क्या होती है कि जो पीएच वैल्यू होती है ब्लड की उसमें थोड़ी चेंजेस आती है, ठीक है। तो हमने देख लिया गैसियस ट्रांसपोर्ट। अब हम डिस्कस करेंगे tissue respiration. The terminal blood vessels that is a capillary deliver the oxygen to the body cells. यहाँ पर क्या है, जो टर्मिनल ब्लड वेसल्स हैं वो क्या करते हैं, डैट इज अ कैपिलरी, वो क्या है, कैपिलरीज हैं जो डिलीवर करती है ऑक्सीजन को कहाँ पर, बॉडी के सेल में या फिर टिश्यूज में, जहाँ पे ऑक्सीजन का क्या होता है, डिफ्यूज हो जाती है through the, uh, through the thin wall, जो सेल मेम्ब्रेन हो तो उसमें इंटर कर जाती है। और उसके बाद क्या होता है कि ऑफकोर्स वहाँ पे इंटर करती है तो ऑक्सीजन का यूज कर लिया जाता है ग्लूकोज के द्वारा, और ग्लूकोज ऑक्सीजन का यूज करके ब्रेकडाउन होती है ग्लूकोज की और उससे कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। वो कार्बन डाइऑक्साइड अगेन रिलीज होकर कहाँ पर आती है, तो कैपिलरीज में आती है, ठीक है। Now next यहाँ पर हम देखेंगे सेलुलर रेस्पिरेशन। सेलुलर रेस्पिरेशन में होता क्या है कि जो कॉम्प्लेक्स केमिकल चेंजेस होता है which occur inside the cell, वो कहाँ पर इंटर होता है, तो इनसाइड the cell होता है, जो क्या करती है, रिलीज करती है energy from the glucose. Actually होता है क्या है कि सेल के अंदर ही ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, साइटोप्लाज्म में ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होकर पायरुवेट एसिड बनती है, और पायरुवेट जो होती है, पायरुवेट एसिड का फिर ब्रेकडाउन होता है और वो कहाँ पर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में, और जिससे क्या बनती है, एनर्जी और कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रोसेस है, सेल के अंदर जो केमिकल प्रोसेस हो रही है उसे हम बोलते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट हमारे पास दे रखा है, ये यहाँ पे फिगर दे रखी है, यहाँ पर जनरल टिश्यू रेस्पिरेशन को दिखाया गया जिसमें गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है टिश्यू और, अ, कैपिलरीज के बीच में, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन जो है इंटर कर रही, ऑक्सीजन जो है इंटर कर रही है टिश्यू में with the help of, uh, with the help of capillaries, और उसके बाद जब कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है वो कार्बन डाइऑक्साइड अगेन कैपिलरी में क्या हो जा रही है, इंटर कर जा रही है। मतलब कह सकते हो कि गैसेस का यहाँ पर क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है, ठीक है, कैपिलरीज और टिश्यू सेल के बीच में, ठीक है। Now next यहाँ पर सारे पार्ट दे रखे हैं, ये टिश्यू सेल्स है, उसके बाद टिश्यू फ्लूइड्स है ये सारे, उसके बाद यहाँ पर वाइट ब्लड सेल्स है, यहाँ पर रेड ब्लड सेल है, रेड ब्लड सेल का अपना खुद का शेप होता है, just like a disc like a structure होता है, और यहाँ पर nuclear of the cell in the capillary walls, ठीक है, और यहाँ पर रेड ब्लड सेल्स है, ठीक है। Now next यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कुछ प्रोग्रेस चेक दे रखा है। पहला दे रखा है कि जो स्ट्रेन, स्ट्रेनस जो होते हैं, स्ट्रेनस फिजिकल एक्सरसाइज में causes fatigue due to the accumulation of carbon dioxide in the blood. मतलब यहाँ पे क्वेश्चन बोला गया, अ, पूछा गया है कि जो एक्सरसाइज आप फिजिकल एक्सरसाइज करते हो तो उससे थकान होती है, जो थकान होती है वो किसके वजह से होती है, कार्बन डाइऑक्साइड, अ, जो ब्लड में होती है उसके वजह से, तो नहीं, इसका ये आंसर फॉल्स है। एक्चुअली लैक्टिक एसिड जो होता है ना उसके वजह से होती है, ठीक है। इन the blood जब लैक्टिक एसिड की अमाउंट ज़्यादा हो जाती है उसके वजह से थकान आपको होता है, ठीक है। Now next यहाँ पे बोल रखा है no carbon dioxide is produce in the anaerobic respiration in the human being, human bodies. हाँ, तो ये आंसर ट्रू है। एक्चुअली कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रोड्यूस होती है एनारोबिक रेस्पिरेशन में वो प्लांट्स में प्रोड्यूस होती है, ह्यूमन बॉडीज में कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस नहीं होती है एनारोबिक रेस्पिरेशन में, ठीक है।
Now next यहाँ पर दे रखा है एक्चुअली क्या बनती है, तो यहाँ पर लैक्टिक एसिड बनती है और कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी बनते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें breathing, uh, and, uh, breathing and gaseous transport are one and the same things. Breathing और गैसियस ट्रांसपोर्ट जो है वो एक ही चीज़ है, तो ऑफकोर्स ये फॉल्स है, क्योंकि ब्रीदिंग में फिजिकल प्रोसेस हो रहा है और गैसियस ट्रांसपोर्ट में क्या हो रही है कि ऑक्सीजन जो है वो ब्लड में मिक्सड होकर, ब्लड में जो प्रेजेंट आरबीसी है उसके हीमोग्लो-, हीमोग्लोबिन में मिक्सड होकर वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना रही है और उसको वो ट्रांसफर कर रही है कहाँ पर, तो, अ, लेकर जा रही है सेल तक। फिर सेल से जो प्रेजेंट कार्बन डाइऑक्साइड है उसको फिर लेकर वो अगेन, अ, लेकर आ रही है लंग्स तक। तो यहाँ पर, अ, गैसियस ट्रांसपोर्ट में ये प्रोसेस हो रहा है, तो ऑफकोर्स ब्रीदिंग और गैसियस ट्रांसपोर्ट काफ़ी डिफरेंट है, इस वजह से यहाँ पे फॉल्स होगा आंसर। Now fourth number दे रखा है carbon dioxide is transported to the lungs by the blood in two form. पहला दे रखा बाइकार्बोनेट्स और दूसरा दे रखा कार्बोमिनो हीमोग्लोबिन। तो ऑफकोर्स यहाँ पर आंसर ट्रू होगा आपके बुक के अकॉर्डिंग। Now next यहाँ पर फाइव नंबर दे रखा है tissue respiration means the chemical changes occurring inside the cell. Tissue respiration जो होता है वो एक प्रकार का केमिकल चेंजेस है ऑकरिंग इनसाइड the cell, तो इसका आंसर होगा फॉल्स, क्योंकि टिश्यू जो रेस्पिरेशन होता है उनमें क्या होता है कि, अ, जो एक्सचेंज होती है, गैसेस का एक्सचेंज होता है टिश्यूज और कैपिलरीज के बीच में, वहाँ पे को-, कोई केमिकल चेंजेस नहीं हो रही। केमिकल चेंजेस कहाँ पर होती है, तो सेलुलर रेस्पिरेशन में होता है, इस वजह से इसका आंसर क्या होगा, फॉल्स। Now next यहाँ पर दे रखा है where does the respiration occur in the cell. Cell में रेस्पिरेशन जो होता है वो कहाँ पर ऑकर होता है, तो पहला दे रखा है the cellular respiration occur in the two main phases, two different, um, places inside the cell. Cell के अंदर दो डिफरेंट प्लेसेस में ये प्रोसेस होती है। पहला दे रखा है ग्लाइकोलाइसिस, यहाँ पर क्या होता है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, ठीक है, ज-, जो कहाँ पर प्र-, होती है तो साइटोप्लाज्म में होती है, आउटसाइड the mitochondria, mitochondria के बाहर होती है, मतलब साइटोप्लाज्म में होती है, जहाँ पर ब्रेकडाउन होता है किसका, अ, ब्रे-, जहाँ पर आपकी जो ग्लूकोज है वो ब्रेकडाउन, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है किसमें, पायरुविक एसिड में, और जिसके बाद फर्दर वो ब्रेकडाउन होकर क्या बनाती है, इथेनॉल इन प्लांट, इथेनॉल बनाती है प्लांट में, लेकिन वही अगर हम बात करें ह्यूमन बींग्स में तो वो बनाती है लैक्टिक एसिड, ठीक है। ये प्रोसेस कैसे होता है, तो in the absence of oxygen, मतलब एनारोबिक प्रोसेस है, ठीक है, इसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, इस वजह से यहाँ पर जो एनर्जी रिलीज होती है वो जनरली क्या होता है, काफ़ी कम होता है। नाउ हम देखेंगे क्रेब साइकिल, ये जनरली होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, जिसमें एनर्जी की काफ़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती, सॉरी, जिसमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। स्टेप बाय स्टेप क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है पायरुविक एसिड या फिर लैक्टिक एसिड का और प्रोड्यूस करता है एटीपी एंड कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि एच प्लस आयन रिलीज होता है इस साइकिल में और इसको रिमूव कर लिया जाता है, जो ऑक्सीजन सप्लाई होती है वो क्या कर देती है, उसको फो-, उसे फॉर्म कर देती है एच टू ओ, ठीक है। एंड इससे क्या होता है, बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होती है। So now you know what for our body need, तो हमें हमारी बॉडी को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है ऑफ कोर्स, तो इसका आंसर होगा yes, to remove the H plus ion. क्यों? ताकि हम एच प्लस आयन को रिमूव कर सकें, ठीक है।
नाउ नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है द कॉमन मिसकॉन्सेप्शन में दे रखा है many people wrongly say we inhale oxygen. बहुत लोगों का ये मानना होता है कि हम लोग जो इनहेल करते हैं वो ऑक्सीजन करते हैं और एक्सहेल जो करते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड, बट ऐसा नहीं है। हम जो इनहेल करते हैं उन वो हमारी एयर होती है जिसमें ऑक्सीजन की अमाउंट काफ़ी ज़्यादा होती है और कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी कम होता है। वही अगर हम एक्सहेल करते हैं एयर को तो उसमें ऑक्सीजन काफ़ी कम होती है और कार्बन डाइऑक्साइड पहले के कंपेरिजन में काफ़ी ज़्यादा होती है। नाउ नेक्स्ट यहाँ पर दे रखा है रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स, इसको डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय।